अलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टो मैं चनल आज मैं आपको स्ट्रेट अंगरखा कुर्थी बनाना बताऊंगे बहुत ही आसन तरीके से तो उसके लिए देखे मैंने ये धाई मिटर क्रेप का फैबरिक लिया हुआ है आप इसे अपनी पसंद से किसी भी फैबरिक में से बना सकते है तो सबसे पहले बेक पार्ट की कटिंग करेंगे तो फैबरिक को मैंने डबल फूल करके बिचाया हुआ है जो मेरी सैट है वो इसकी बंदवली सैट है और जो उपर की सैट है वो इसकी खुली हुई सैट है और देखे इसकी जो लंबाई मैंने रखी है वो 44 यानि की 44 इंज की रखी है अभी देखे शोल्डर के लिए हमें 7 इंच पर निशान लगाना है क्योंकि आगे से हम इसमें डीपनेक बनाने वाले है इसलिए शोल्डर हमें 7 इंच का ही लेना है और आम होल की लंबाई के लिए भी हमें 7 इंच पर ही निशान लगाना है साथ इंच पर निशान लगाते हुए एक सीधी लाइन ड्रो कर देनी है जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आम होल भी लेना है अभी यहां से हम चेश्ट का मेजरमेंट लेंगे तो आपकी चेश्ट का जो भी मेजरमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें हमें 2 इंच एड़ कर देना है सिलाय मार्जिन के लिए तो मैंने 11 इंच पर निशान लगाया है चेश्ट का फोर्थ पार्ट करके 2 इंच एक्ष्टा लेना है अभी बेक आम होल के लिए हमें 13 इंच पर निशान लगाना है और इस तरीके से round shape draw कर देना है अभी उपर से एक निशान हमें 14 इंच पर लगाना है जहां से हम कमर का measurement लेते है और एक निशान हमें 21 इंच पर लगाना है जहां से हम hip का measurement लेते है तो एक निशान मैंने 14 इंच पर लगाया है और एक निशान मेंने 20 इंच पर लगाया है अभी देखी जहाँ पर हमने 14 इंच पर निशान लगाया है वहाँ से हमें कमर की चौड़ाय का चौथा भाग करना है और उसमें भी हमें 2 इंच एट कर देना है सिलाए मार्जिन के लिए तो मैंने 10 इंच पर निशान लगाया है वेश्ट का 4th पार्ट करके 2 इंच एक्ष्टा लेना है अभी दिखी जहाँ पर हमने 21 इंच पर निशान लगाया है वहाँ पर हमें हीब की चोड़ाय का चोथा भाग करना है और उसमें भी हमें दो इंच एट कर देना है सिलाय मार्जिन के लिए तो मैंने साड़े ग्यारा इंच पर निशान लगाया है अभी दोनों निशानों को मिलाते हुए इस तरह के से हमें लाइन डो कर देनी है ये देखी इस तरह के से अभी दिखी जितना निशान हमने hip के लिए लगाया है पिल्कुल उतना ही निशान हमें नीचे पर भी लगाना है यानि कि साड़े 11 इंच का निशान हमने hip के लिए लगाया है तो उतना ही निशान हमें नीचे वाली side पर भी लगाना है तो उतना ही नीचे से भी हमारा गेरा रहेगा तो हमें चाप को फोल्ड करने में कोई परेशानी नहीं होगी तो नीचे पर भी मैंने हिप का फोर्थ पार्ट करके दो इंच एक्ष्ट्रा लिया है यानि की साड़े ग्यारा इंच पर निशान लगाया है अभी इस निशान को भी हमें नीचे तक इस तरीके से इंच पर ही निशान लगाना है और इस तरीके से राउंड शेप ड्रोग कर देना है अभी जहां पर हमारे आम होल वाली लाइन है वहाँ पर आधा इंच पर निशान लगाते हो इस तरीके से तिर्चे लाइन ड्रोग कर देनी है शुल्डर स्लोप के लिए अभी हमें इसकी कटिंग कर देनी है तो दिखे इस तरीके से मैंने कटिंग कर दी है और ये बेक वाले पाट की कटिंग हो चुकी है अभी जहां पर हमारी कमर की चोड़ाई है वहां पर हमें एक छोटा सा कट लगा देना है और जहां पर हिप की चोड़ाई के लिए निशान लगाया है वहाँ पर भी हमें एक छोटा सा कट लगा देना है ताकि हमें फिटिंग करते वक्त आसानी हो अभी हम फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे तो फैब्रिक को मैंने डबल फोल्ड करके भी छाया हुआ है लेकिन जो खुली हुई साइट है उसे मैंने अपनी की तरफ रखा है और देखिए इसकी जो चौड़ाई मैंने रखी है वो 16 इंच की रखी है तो जितना भी हमने बैक पार्ट कट किया था उसमें हमें 4 इंच फैब्रिक एक्ष्ट्रा लेना है क्योंकि हमें इसे अंगरखा शेप में कट करने वाले है अभी देखिए 4 इंच जो हमने एक्ष्ट्रा लिया था वहाँ पर हमें इस तरह के से निशान लगा देना है उपर से लेकर नीचे तक यानि कि 4 इंच पर निशान लगाते हुए हमें एक सीधी लाइन ड्रो कर देनी है उपर से लेकर नीचे तक इतना फैब्रिक हमने एक्ष्ट्रा लिया हुआ है तो आपको 4 inch fabric ही extra लेना है अभी देखे जो line हमने draw की है उसके आगे हमें back वाला part अच्छे से set करते हुए रख देना है और इसका armhole और नीचे तक as it is ऐसे ही हमें इसे draw कर लेना है गले की चोड़ाई पर भी हमें एक छोटा सा निशान लगा देंगे तो देखे इस तरीके से मैं draw कर लिया है और हमें इसकी cutting कर देनी है अभी बेक वाले part को हम हटा देंगे और आधा inch अंदर की तरफ armhole के लिए हम line draw कर लेंगे अभी देखे हमें आगे की गले की लंबाई के लिए निशान लगाना है यानि कि extra fabric की 4 inch की वहाँ पर भी हम 5.6 inch पर निशान लगा देंगे और जो 6.5 inch पर हमने निशान लगाया है उसके नीचे हमें 2 inch पर एक और निशान लगा देना है और जो गले की चौड़ाई के लिए हमने निशान लगाया था उस निशान को इस निशान के साथ मिला देना है और इस तरीके से हमें V-Shift ड्रो करना है तो जो गले की लंबाई रहेगी उससे नीचे 2 इंच पर निशान लगाते हुए हमें इस तरीके से V-Shift ड्रो करते हुए इसकी कटिंग कर देनी है और जो एक्स्टा फेबरिक हमने लिया है वहाँ पर भी हमें एक छोटा सा कट लगा देंगे और फ्रंट आम होल की भी हमें कटिंग कर देनी है तो इस तरीके से आगे के लिए हमारे दो पिस कट हो चुके है तो ये पीस हमारे एक दूसरे के उपर और इस तरीके से ओवरलिप होंगे, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से, तो ये हमारा अंगरखा शेफ बन जाएगा, तो आगे की फ्रंट पाट की कटिंग आपको इसी तरीके से करनी है, तो ये एक दूसरे के उपर इस तरीके से ओवरलिप हो और दिखे, स्लिव की जो चोड़ाई मैंने रखी है, वो साड़े आठ इंच की रखी है, तो मैं इसमें 3-4 स्लिव बना रही हूँ, सिंपल ही, अभी कैप स्लिव की लंबाई के लिए हमें 3 इंच पर निशान लगाना है, बंद वाली साइट पर भी हमें 3 इंच पर निशान की है, और उसमें 2 इंच मैंने एक्स्रा लिया है, तो मैंने 7 इंच पर निशान लगाया है, और साइट से भी हमें इस तरीके से लैंड ड्रो कर देनी है, अभी हमें इसकी कटिंग कर देनी है, तो जैसे हमने ड्रो किया है, बिल्कुल वैसे ही हमें स्लिव की भी कटिंग कर आप चाहें तो इसमें कोई designer स्लीव भी बना सकते हैं मैंने simple स्लीव ही रखी है तो दीखे हमने स्लीव की भी cutting कर दी है और इस तरीके से हमारी दो स्लीव है तो चलिए बढ़ते stitching की तरप तो सबसे पहले जो हमारा back neck है उसके उपर हम तिरशी पत्ती अटेज करेंगे तो पत् को डबल फोल्ड करते हुए उल्टी सैट पर पलट देना है अभी देखे फ्रंट पार्ट को कैसे रेडी करना है वो भी मैं बता देती हूँ तो देखे इसमें मैं कॉंट्रास कलर में रेट कलर की पाइपिंग बनाने वाली हूँ आप चाहे तो यहां पर कोई लेज भी लगा सकते हैं अभी देखे जो दोनों सैट का नेक है वहां पर हम पाइपिंग बनाएंगे तो उससे पहले यह तरशी पट्टि को में इस तरीके से गले के ऊपर रखना है और इसके उपर हमें सिलय लगा देनी है दोनों ही सैट में तो देखे मैंने इसमें सिलय लगा दी है पट आपको समझ में आ गया होगा और इसी तरीके से दूसरी सैट पर भी हम एक पतली सी पाइपिंग बनाते हुए पट्टि को फोल करेंगे उड़्टी सैट पर तो इसे हम डबल फोल इस तरीके से करेंगे कि पतली सी पाइपिंग हमारी उपर की तरफ नजर आ सके तो देखे इस तरीके से मैंने पतली सी पाइपिंग निकाल ली है दोनों ही सैट के निक्के उपर अभी जो हमारा स्ट्रेट वाला पाठ है वहाँ पर भी हम रेट कलर की पट्टी आटेच करेंगे लेकिन देखिए जो हमारा लेफ्ट सैट वाला जो टॉप पाठ है उसके उपर हमें पत्य को सीधी सैट से ही रखते हुए इसके उपर सिलाय लगानी है तो ये सीधी पत्य ही हमने कट की है और पत्य की बौर्डर को फोल्ड करते हुए पूरी पत्य को हमें उल्टी सैट पर पलट देना है क्योंकि ये लेफ्ट वाला पाठ हमारा अंदर की तरफ चूप जाए तो सीधी पट्टी को हमें सीधी साइट से ही रखते हुए इसके उपर से लगानी है और जैसे हमने गले में पतली सी पाइपिंग निकाली थी बिल्कुल उसी तरीके से हमें इसके उपर भी पतली सी पाइपिंग निकाल लेनी है तो पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए हम उ तलिसी piping निकाल दी है यह देखे इस तरीके से आप देख सकते हैं क्योंकि यह वाला पार्ट हमारा उपर की तरफ नजर आएगा अब देखे जो हमारा left side वाला पार्ट है उसके उपर हम 4 इंच पर इस तरीके से निशान लगा देंगे और जो right देख सकते हैं उस तरीके से अच्छे से हमें इसे एक दूसरे के ऊपर ओवरलेप कर लेना है ताकि हमें सिलाई लगाने में कोई भी परेशानी ना हो इस तरीके से चार इंच फैब्रिक हमें एक दूसरे के उपर इस तरह के से ओवर लेप कर लेना है और इसे हम पीन से सिक्क्यूर कर लेंगे उपर वाला जो हमारा नेक है उसे भी अच्छे से V-shape में हमें इसे पीन अप कर लेना है पीनप करने से क्या होगा कि जो नीचे वाला फैब्रिक है वो हमारा इधर उधर खिसकेगा नहीं और हमें सिलाई लगाने में भी आसानी हो तो देखे इस तरह के समय नेक पर भी अच्छे से V-shape में सिलाई लगानी है यानि कि पीन्स लगा लेनी है उसके बाद देखे यहाँ पर मैं डोरी भी अटेच करने वाली हूँ तो डोरी को मैंने डेडिक कर लिया है और इसके उपर टेजल भी मैंने लगा दिया है अभी देखे जहाँ पर हमारा अंगरखा शेप आया हुआ है वहाँ पर हमें इस दोरी को अंदर की तरफ रखना है जैसे आफ वीडियो में देख सकते हैं बिल्कुल उसी तरीके से और दूसरी जो डोरी है वो हमें दूसरी सैट पर रखनी है जहां पर हमारी फिटिंग वाली सैट है वहाँ पर दोनों को अच्छे से मिलाते हुए रखना है एक दूसरे के सामने होनी चाहिए दोनों ही डोरिया उसके बाद दिखे उपर से लेकर हमें 30 सिंज पर एक निशान लगाना है तो 30 सिंज तक ही हम इसमें सिलय लगाएंगे नीचे हमारी स्लेट रहेगी तो देखे आप 30 सिंज या 32 सिंज तक इसमें सिलय लगा सकते हैं उसके बाद हम इसके उपर सिलय लगाएंगे तो जो हमारा अंगर का शेप है यानि की जो वी शेप है वहाँ से लेकर जो हमने पाइपिंग बनाई हुई है तो जो हमने 30 इंज पर निशान लगाया है वहाँ तक ही हमें इसमें सिलय लगानी है तो देखे मैंने इसमें सिलय लगा दी है V-shape में और पूरे 30 इंज तक जो हमने निशान लगाया है वहीं तक हमने सिलय लगाई है और नीचे इस तरीके से हमारा sliets रहेगा आप देख सकते है तो इस तरीके से मैंने डोरी को भी sagtest कर लिया है ये देखे दोनों डोरी को मैंने अटेज कर लिया है आप चाहे तो इसे बिना डोरी के भी बना सकते है लेकिन थोड़ा सा fancy look देने के लिए मैंने यहांपर डोरी लगाई है और बेक वाले नेक के उपर भी मैंने तिर्शे पट्टे को अटेज कर लिया है अभी एक पाट को सीधा रखना है और दूसरे पाट को उल्टा रखना है और इसके शॉल्डर जोएंट कर लेने है तो देखे मैंने इसके शॉल्डर जोएंट कर लिया है अभी हम इस लगा देनी है आप चाहे तो लोग के ऊपर भी पतली सी पाइपिंग बना सकते हैं और इसी तरीके से दूर सेट के ऊपर भी लोग यте लोग को उलटा रखना है और सेंटर से ही मैंने डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलय लगा दी है और दोनों ही स्लू को मैंने अटेच कर लिया है अभी हमें टॉप पार्ट को उल्टा कर देना है और जहां तक हमारी हिप लाइन है वहां तक हमें दो इंच का गेप रखते हुए इसकी फिटिंग कर देनी है और उसके जो नीचे वाले चाक है उसे हमें डबल फोल्ड कर लेना है और इसके उपर हम सिलय लगा देंगे तो उपर वाला चाक और जो नीचे वाला चाक है उन दोनों ही चाक को हमें इस तरीके से डबल फोल्ड कर लेना है और इसके उपर हमें सिलय लगा देनी है और इसी तरीके से दूसरी सेट पर भी, जहां तक हमारी हीप लाइन है, वाह तक हमें इसमें फिटिंग की सिलाय लगा देनी है, दो इंच का गेप रगते हुए, उसके बाद इसके उपर और नीचे के चाख को हम डबल फोल्ड करते हुए, इसमें सिलाय लगा देंगे, उसके बाद देखी जो नीचे की बॉर्डर है उसे हमें सिंपली डबल फोल्ड करते हुए इसके उपर सिलाय लगा देनी है लेकिन जो फ्रांट वाले दोनों ही पार्ट है जो एक दूसरे के उपर हमने ओवरलेप किये हुए है तो दोनों ही पार्ट को अलग अलग हो में इसकी बॉर्डर को डबल फ करते हुए इसमें सिलाय लगा दी है दोनों ही साट से मैंने इसकी फिटिंग कर ली है और चाक को भी मैंने फोल्ड कर लिया है और नीचे की बॉर्डर को भी मैंने डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाय लगा दी है अभी आप चाहे तो इसमें डोरी लगा सकते है या फिर अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर देना और अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लीजे और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस करना मत बुलिएगा ताकि आपको हम हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और आपको यह वीडियो कैसा लगा है मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा मेरा यह वीडियो देखने के लिए थेंक्यू सो मच फ्रेंड्स